वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ANKUSH SHARMA और आप लोग देख रहे हैं मेरी एक और नई वीडियो। बाइक की मैंने एग्जॉस्ट की साउंड आपको पहले ही सुना दी है। ये बाइक है splendor और इसे cafe racer में कन्वर्ट किया है NIKHIL CUSTOMS MOTORCYCLES ने, जो कि आपके जोधपुर राजस्थान में बेस्ड हैं और काफ़ी अच्छा काम करते हैं ये। इन्होंने ये दो बाइक रेडी की थी सेम लुक में, मतलब थोड़ा सा टैंक का डिफरेंस था। आप देख सकते हैं cafe racer, इस पे टैंक पे भी प्रॉपर मेंशन किया गया है। और बाइक का लुक जो है मतलब splendor कोई देख के बता नहीं सकता splendor है। फ्रंट में आप देख सकते हैं हेडलाइट है जो कस्टम हेडलाइट है, और जो इसके फ्रंट और रियर टायर्स हैं उन दोनों का टायर साइज सेम है, वन टेन एम एम का टायर है और राल्को ब्रांड का टायर है। ये क्लासिक थ्री फिफ्टी में देखा होगा आपने, एटीन इंचेस का टायर आता है ये। आप देख सकते हैं स्पोक व्हील्स हैं, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि cafe racer में स्पोक व्हील्स ही ज़्यादा सूट करते हैं। ये इसका टैंक, इस पर भी cafe racer लिखा हुआ है। और मतलब एक एक चीज़ पे इन्होंने बारीकी से काम किया है NIKHIL CUSTOMS ने। और आपको इनका कॉन्टैक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इनसे डायरेक्ट चैट कर सकते हैं या फिर बात कर सकते हैं अगर आपको अपनी बाइक मॉडिफाई करानी है तो। और बिल्कुल टॉप नॉच टाइप की मॉडिफिकेशंस करते हैं ये। छोटी बाइक और बड़ी बाइक दोनों बाइकों की मॉडिफिकेशन में मतलब लोग माहिर हैं। आप splendor से लेके और बुलेट वगैरह या फिर पल्सर वगैरह भी इनसे मॉडिफाई करा सकते हैं। और मॉडिफिकेशन कॉस्ट आपकी नीड के अकॉर्डिंग होगी, आप अपना बजट के अकॉर्डिंग इनसे मॉडिफिकेशंस करा सकते हैं, जो जैसा आपको सूटेबल लगे कि मतलब जितने जैसे आप मॉडिफाई बाइक कराने में तो जितना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी बाइक अच्छी बन के आती है वैसे तो, बट फिर भी ये कम रेट में भी डिसेंट मॉडिफिकेशंस कर देते हैं। तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी इनके साथ अपनी आगे भी कई वीडियोस आएंगी NIKHIL CUSTOMS से रिलेटेड, जो इनकी क्रिएशंस होंगी उनको मैं फीचर करूँगा अपने चैनल पे। और ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, उनका काम रियली मेरे को अच्छा लगा रियल में, तो इसलिए मैं उनको अपने चैनल पे फीचर कर रहा हूँ।
और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये पैशन मतलब splendor की लुक कैसी लगी और cafe racer में अच्छी लगती है आपको या कोई और वर्जन अच्छा लगता है splendor का, या फिर कोई भी मॉडिफिकेशन बाइक का, या आपको बाइक में कुछ कमी लगी हो या ऐसा कुछ, क्योंकि इसमें बहुत सारी मॉडिफिकेशन एक्सेसरीज यूज़ की गई है। अगर मैं एक एक की बताऊं तो कम से कम भी एक घंटे की वीडियो हो जाएगी अगर एक एक बाइक के एक एक पार्ट के बारे में डिटेल से बताऊं तो मैं। तो इससे बढ़िया ये रहेगा कि आप डिस्क्रिप्शन में मैं इनका लिंक दे देता हूँ, आप इनसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं या इनके पेज पे इनकी पोस्ट देख सकते हैं, जिनसे आपको आइडिया हो जाएगा कि क्या क्या मॉडिफिकेशन ये कर सकते हैं। बाकी ये थी पहले की लुक बाइक की। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पर तब तक चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।